बिहार के मुख्यमंत्री नितीश कुमार ने राजिपाल को अपना स्तीफा सौंप दिया है जेडियू की विधायक दल की बैठक के बाद नितीश कुमार ने राजभवन की ओर रुख किया और राजिपाल के श्रीनात्र पाठी को अपना स्तीफा सौंप दिया है निदीश के स्टीफे के पीछे की बजाव वही महागडबन रही जिसमें RJD साथ थी लालू यादव के परिवार पर जैसे ही भरष्टचार के आरोप लगे तो निदीश कुमार ने तेजस्वी यादव से स्टीफा मागा था लेकिन तेजस्वी ने स्टीफा देनी से साफ मना कर दिया था जिसके बाद निदीश कुमार ने जेडिव की बैठा के बाद फॉरण स्टीफा जॉंप दिया है सियासी गलियारे में ये बड़ी खबर है जिसमें जिस महागडबंधन के द्वारा बार बार मोधी को टकड़ देनी की बात की जा रही थी वहीं लालू परिवार के भरष्टचार के आगे तम तोड़ चुकी है और नितीश ने बिहार के मुख्यमंत्री के पद से स्टीफा दे दिया है वो दुबार की शाम अचानक बिहार से नाट की ए घटना क्रम देखने को मिलने लगा है दुबहर में आरजेडी की बैठक के बाद लालू और तेजस्वी यादव दोनों ने ही दावा किया था कि महागडबंदर पर कोई खतरा नहीं है लालू ने तो यहां तक कहा था कि उनकी नितीश कुमार से बात होती रहती है और उन्होंने कभी तेजस्वी से स्टीफा नहीं मांगा है लेकिन कुछी घंटों में तस्वीर बदल गए आरजेडी की बैठक खत्म होने के बाद शाम करीब पांच बजे ठेडियू की बैठक शुरू हुई बैठक खत्म होते ही नितीश कुमार ने राजपाल से मिलने का मन बना लिया और अपना स्तीफा सौंप दिया अन्मेफ न्यूस के रिपोर्ट